नमस्कार दोस्तों, अगर आपका भी यूएएन नंबर डिसेबल हो गया है ना और आप उसे Enable करना चाहते हैं, मतलब कि अपने डीएक्टिवेट हुए यूएएन नंबर को फिर से एक्टिवेट करना चाहते हैं ना, तो आज की ये वीडियो आप सभी pf मेंबर्स के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होने वाली है। जी हाँ, आप लोगों को बता दूं कि ये वीडियो खासकर उन लोगों के लिए होने वाली है जिन लोगों का जो यूएएन नंबर है वो डिसेबल हो चुका है और वो अपने pf का पैसा नहीं निकाल पा रहे हैं और वो अपने यूएएन नंबर को फिर से Enable करना चाहते हैं, एक्टिवेट करना चाहते हैं। समझ आया ना आप लोगों को? क्योंकि इस वीडियो में मैं आप सभी pf मेंबर्स को यूएएन नंबर डिसेबल से रिलेटेड पूरी की पूरी कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। जैसे कि डिसेबल हो चुके यूएएन नंबर को Enable kaise karen, मतलब कि डीएक्टिवेट हो चुके यूएएन नंबर को दोबारा से एक्टिवेट कैसे करें, ये बताने वाला हूं। उसी के साथ साथ आप लोग को बताने वाला हूं कि epfo द्वारा यूएएन नंबर को डिसेबल क्यों किया गया, मतलब कि जिन pf मेंबर्स के यूएएन नंबर डिसेबल हो गए हैं उन्हें डिसेबल क्यों किया गया है, इसके पीछे का मेन कारण क्या है। और उसी के साथ साथ जिन भी pf मेंबर्स का जो यूएएन नंबर है वो डिसेबल हो चुका है उन लोगों को एक बड़ी गलती नहीं करनी है, वरना वो अपने pf का पैसा खो भी सकते हैं और वो बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। तो वो भी मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कौन सी बड़ी गलती नहीं करनी। मतलब कि कुल मिला के भैया अगर आपका यूएएन नंबर डिसेबल है ना तो इस वीडियो को मिस मत करना और जिन लोगों का यूएएन नंबर डिसेबल हो चुका है उन तक शेयर भी कर देना, क्योंकि बहुत जरूरी वीडियो होने वाली है, है ना। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। आप देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि जो यूएएन नंबर है वो epfo द्वारा डिसेबल क्यों किया गया, डीएक्टिवेट क्यों किया गया, इसके पीछे का मेन कारण क्या है। समझिए आप लोग, कारण आपको पता होगा भाई कि pf मेंबर्स ने क्या गलती करी तो यूएएन नंबर डिसेबल हुआ है, जब भी तो आपको सब कुछ अच्छे से समझ आएगा। आप बिल्कुल ध्यान से सुनिए, रिलैक्स हो जाइए, बिल्कुल आराम से बताऊंगा, ठीक है ना, ताकि सब कुछ आपको अच्छे से समझ आ जाए। देखिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि जो यूएएन नंबर है वो epfo द्वारा डिसेबल क्यों किया गया। तो मैं आपको बता दूं कि epfo द्वारा यूएएन नंबर डिसेबल करने के दो कारण हैं। जी हाँ, दो बड़े कारण हैं। पहला कारण क्या है, ध्यान से सुनिएगा भाई। पहला कारण है pf मेंबर्स का अपने pf में गलत तरीके से बैंक की केवाईसी को अप्रूवल करवाना। जी हाँ, मतलब कि जिन भी लोगों ने, मतलब कि पहली कैटेगरी वाला बता रहा हूं कि बहुत से pf मेंबर्स ने अपने pf में जो बैंक की केवाईसी है वो गलत तरीके से अप्रूवल करवा ली। क्यों अप्रूवल करवा ली ये भी आपको बताऊंगा, कैसे ये भी बताऊंगा। सबसे पहले बताता हूं क्यों अप्रूवल करवा ली। भाई बहुत से pf मेंबर्स की तो जो कंपनियां हैं वो उनकी बैंक की केवाईसी अप्रूव करवाई नहीं, आ, कर ही नहीं रही थी, तो इस वजह से वो अपना पैसा नहीं निकाल पा रहे थे, तो उनने मजबूरी में आके अपने pf में भाई गलत तरीके से बैंक की केवाईसी अप्रूवल करवा ली, ठीक है। और भाई बहुत से लोगों की जो कंपनियां वो बंद हो चुकी थी, तो उन लोगों ने भी गलत तरीके से बैंक की केवाईसी अप्रूवल करवा ली। अब इस कहानी में ट्विस्ट क्या है, मजे की बात क्या आपको पता है कि भाई ना तो pf मेंबर्स को पता था कि जो उनकी बैंक की केवाईसी है वो गलत तरीके से अप्रूवल करी जा रही है, मतलब pf मेंबर्स की इसमें कोई गलती नहीं है भाई, उन्हें पता ही नहीं था कि जहां से मैं केवाईसी अप्रूवल करवा रहा हूं वो मेरी केवाईसी गलत तरीके से, फर्जी तरीके से अप्रूव कर रहे हैं, ठीक है। और, और बड़ी बात क्या है, ना ही तो जिनसे आप केवाईसी अप्रूव करवा रहे थे ना, केवाईसी अप्रूव करने वालों को, उन्हें भी नहीं पता था कि जो हम केवाईसी अप्रूव कर रहे हैं pf मेंबर्स की वो गलत तरीके से अप्रूव कर रहे हैं। भाई उन्हें तो पैसे मिल रहे थे और pf मेंबर्स का काम हो रहा था, फंसा हुआ पैसा निकाल रहे थे, ठीक है ना। तो पहला कारण ये था कि भाई pf ने अपने pf में गलत तरीके से बैंक की केवाईसी अप्रूवल करा ली। अब वो गलत तरीका कौन सा था पता है आप लोगों को कि भाई किसी भी पर्सन से कांटेक्ट किया थर्ड पर्सन से और उसमें कोई नई कंपनी ऐड करवा के सर्विस हिस्ट्री में उस कंपनी से केवाईसी अप्रूवल करा ली, उस कंपनी में बिना पैसा जमा किए। मतलब आपने किसी को कांटेक्ट किया, उन्होंने आपकी बैंक की केवाईसी में भैया मतलब pf में एक नई सर्विस हिस्ट्री, एक नई कंपनी जोड़ दी और उस कंपनी से आपकी केवाईसी अप्रूव कर दी, ठीक है ना। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ रही थी। मतलब epfo ने ऐसा समझा, समझा क्या मैं आपको बताता हूं कि भाई पहले तो सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, लोग केवाईसी अप्रूवल भी कर रहे थे और ऐसा नहीं लोगों को दिक्कत हो रही थी, लोगों का भी पैसा निकल रहा था। लेकिन बड़ी दिक्कत यहाँ आ गई कि कुछ चार पांच गलत लोगों ने भाई pf मेंबर्स की मतलब, आ, pf में किसी और का बैंक अकाउंट अप्रूवल करके, अभी तो इतना वेरिफिकेशन होने लगा, पहले नहीं होता था। डिसेबल होने का सबसे बड़ा कारण यह था कि कुछ गलत लोगों ने भाई pf मेंबर का जो पैसा है वो फर्जी तरीके से किसी दूसरे के अकाउंट में निकाल दिया था। मतलब उनके पास एक्सेस होता था बैंक केवाईसी अप्रूवल करने का, तो वो करते क्या थे कि आपके pf में किसी और बैंक का मतलब किसी और के बैंक अकाउंट को अप्रूवल कर देते थे और भाई वहां से वो आपका जो pf का पैसा है वो गायब कर देते थे, चुरा लेते थे। और इस वजह से epfo ने इस स्कैम को पकड़ा कि भैया ये तो बहुत धड़ल्ले से स्कैम चल रहा है, लोगों के pf का पैसा चुराया जा रहा है। तो फटाफट जिन लोगों के में भी ऐसी कंपनियां ऐड करी गई हैं उनके सबके यूएन नंबर डिसेबल कर दो, ठीक है। मैं आपको बता दूं पंद्रह बीस ही ऐसी कुछ कंपनियां थी जो कि भाई सभी pf मेंबर्स की कंपनी में ऐड, आप, pf में ऐड किए जा रहे थे और इस वजह से सबका अकाउंट डिसेबल हो गया। समझ गए आप लोग। तो पहला कारण है भैया गलत तरीके से pf की बैंक की केवाईसी का अप्रूवल कराना, इस वजह से pf मेंबर्स का जो अकाउंट है वो डिसेबल कर दिया गया। समझ आ गया आप लोग को। दूसरा कारण सुनिए, दूसरा कारण यह है कि कुछ लोगों के एम्प्लॉयर्स ने, pf मेंबर्स के एम्प्लॉयर्स ने उनके यूएन नंबर को ABRY यानी जो आनंद भारत के, आ, की स्कीम है ना, योजना की, उसके तहत लिंक कर दिया, इस वजह से उनका यूएन नंबर डिसेबल हो गया। समझ रहे हो ना आप लोग। तो दूसरा कारण तो यह है, लेकिन सबसे बड़ा कारण यह है कि भैया pf मेंबर्स ने pf की जो बैंक की केवाईसी है वो गलत तरीके से अप्रूवल करवाई है, इस वजह से यूएन नंबर डिसेबल हो गया। आप ध्यान देना, पासबुक ओपन करके आपके भी यूएन नंबर में एक अलग सर्विस हिस्ट्री, एक अलग कंपनी ऐड होगी, इस वजह से आपका यूएन नंबर जो है डिसेबल कर दिया। ज़्यादातर झारखंड की कंपनियां थी, मुंबई की कंपनियां थी, एमपी की कंपनियां थी, इन कंपनियों को यूएन नंबर डिसेबल किए गए। तो यहां तक आपको सब कुछ क्लियर हो गया कि भाई आपका जो यूएन नंबर है वो डिसेबल क्यों हुआ, बिल्कुल क्लियर हो गया। अब बात कर लेते हैं जिसके लिए आप लोग रुके हो कि भैया यूएएन नंबर जो डिसेबल हो चुका है उसको Enable kaise karen, मतलब जो डीएक्टिवेट हो चुका है उसे फिर से एक्टिवेट कैसे करें, पैसा कैसे निकालें, काफ़ी ज़्यादा परेशान है। तो सबसे पहले मैं आप सभी pf मेंबर्स को एक चीज़ बता दूं भैया, बिल्कुल क्लियर मैं आप लोगों को जवाब दे दूं। बहुत से लोग आपको इस बीच कहेंगे कि मुझे पाँच हज़ार रुपये दे दो, दो हज़ार रुपये दे दो, मैं आपका यूएन नंबर Enable कर दूंगा। लेकिन प्लीज़ हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, ऐसे किसी आ, भी आ, मतलब पर्सन के चक्कर में मत पड़ना जो आपसे पैसे की डिमांड करता है और जो आपका कहेगा कि मैं यूएन नंबर आपका Enable कर दूंगा, एक्टिवेट कर दूंगा। मैं आपको एक चीज़ डंके की चोट पे आज कह दूं कि कोई भी व्यक्ति आपसे पैसे लेकर आपका यूएन नंबर Enable कर ही नहीं सकता, मतलब एक्टिवेट कर ही नहीं सकता। अब बात कर लेते हैं एक्टिवेट कैसे होगा। तो मैं आपको बता दूं, अकेले आपका डीएक्टिवेट नहीं है, अकेले आपका डिसेबल नहीं है, कम से कम एक डेढ़ लाख लोगों का जो यूएन नंबर है वो epfo द्वारा डिसेबल कर दिया गया है। तो Enable ये होगा कि epfo अब खुद वेरिफिकेशन कर रहा है उन यूएएन नंबर में कि भैया क्या इनके भी pf से पैसे तो नहीं चुरा लिए गए, समझ रहे हो ना आप लोग। डॉक्यूमेंट वेरीफाई करेगा, हो सकता है आपके पास कॉल्स भी आए कि भाई आपको pf ऑफिस विजिट करना पड़ेगा, अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाने पड़ेंगे जब भी हम आपका यूएन नंबर Enable कराएं। तो अगर आप Enable करवाना भी चाहते हो ना तो भाई pf ऑफिस जाइए और वहां डायरेक्ट बोलिए मुझे परेशानी है, मुझे दिक्कत है, मेरा यूएन नंबर दो साल से डेढ़ साल से डीएक्टिवेट है, डिसेबल है, प्लीज़ आप इसे Enable करिए। मतलब pf ऑफिस के अलावा और कोई आपका यूएएन नंबर Enable नहीं कर सकता, एक्टिवेट नहीं कर सकता। समझ आ गया आप लोग, किसी को एक रुपये देने की जरूरत नहीं है। अब मेरी मानो अगर आपको इमरजेंसी है पैसों की तो, तो आप pf ऑफिस में जाइए, वरना आपको pf ऑफिस जाके भी कोई फायदा नहीं है। जब एक्टिवेट होना होगा तो सभी लोगों का एक साथ एक्टिवेट कर दिया जाएगा, समझ रहे हो ना आप लोग। एक साथ वेरिफिकेशन करके, मतलब स्टेप बाय स्टेप धीरे धीरे वेरिफिकेशन करके सब लोगों का एक टाइम बाद वेरी एक्टिवेट होगा। और मेरा मानना है, जहां तक मुझे न्यूज़ मिली है इनसाइडर न्यूज़, कि भैया इस मतलब साल में ही 2024 में ही आपका जो यूएन नंबर है वो Enable कर दिया जाए, क्योंकि तेजी से आ, आप कह सकते हैं ना वेरिफिकेशन चल रही है pf मेंबर्स पे, तो कई pf मेंबर्स के पास तो कॉल्स भी आई हैं, समझ आया। तो आपको किसी भी पर्सन को भी एक रुपये देने की जरूरत नहीं है, pf ऑफिस से ही आपका यूएन नंबर निश्चिंत बैठिए आप, Enable कर दिया जाएगा। अब जो एक बड़ी गलती pf मेंबर्स कर रहे हैं वो गलती यह है कि लोग क्या कह रहे हैं पता है, आपके पास कॉल्स आ रही हैं, फर्जी कॉल, या आप ही खुद कहीं फेसबुक फेसबुक या किसी भी इस चैनल को कॉन्टैक्ट कर ले रहे हैं। कई लोग तो मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, वीडियोस भी बना रहे हैं, ठीक है ना भाई। वो कह रहे हैं कि भाई हमें दो हज़ार रुपये दीजिए, तीन हज़ार रुपये दीजिए, कॉल करते हैं, हाँ भाई राकेश जी आपका यूएन नंबर डिसेबल है, पाँच हज़ार रुपये दीजिए हम आपका Enable कर देंगे। तो प्लीज़ ऐसे चक्कर में मत पड़ना, मेरी मानो तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करना, मैं उनकी कंप्लेन भी करूंगा कि ऐसे फर्जी लोग क्यों मार्केट में बसे हुए हैं, ठीक है। तो आपको किसी को एक पैसे देने की जरूरत नहीं है, epfo ऑफिस द्वारा ही आपका यूएन नंबर Enable कर दिया जाएगा, एक्टिवेट कर दिया जाएगा। समझ आ गया आप लोग को। तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरी इस वीडियो से उन pf मेंबर्स को बहुत हेल्प मिली होगी जिनका जो यूएन नंबर है वो डिसेबल कर दिया गया है, क्योंकि मार्केट में इससे रिलेटेड लोग गलत जानकारी फैला रहे हैं कि भाई हम अप्रूव कर देंगे, सॉरी हम आपका Enable कर देंगे, एक्टिवेट कर देंगे, पाँच हज़ार रुपये दीजिए, दस हज़ार रुपये दीजिए, किसी को एक रुपये देने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिक आपका जो यूएन नंबर है वो Enable कर दिया जाएगा। अगर आपको ज़्यादा इमरजेंसी है पैसों की, भाई आपकी कोई शादी पड़ गई है, कोई मेडिकल इमरजेंसी पड़ गई है, तो आप pf ऑफिस में जाइए और उनकी नाक में दम कर दीजिए कि मुझे ऑफलाइन पैसा निकालना है, मेरा ऑफलाइन पैसा निकालो, एक्टिवेट मत करो लेकिन मेरा ऑफलाइन पैसा निकालो, डॉक्यूमेंट ले लो, समझ रहे हो, क्योंकि मेरा pf है, मैं पूरा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए तैयार हूं, तो आप प्लीज इसे Enable करिए। समझ आ गया। तो मुझे ऐसा लगता है यूएन नंबर डिसेबल से रिलेटेड मैंने कंप्लीट जानकारी आप सभी pf मेंबर्स को इस वीडियो में दे दी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, और अगर आपके मन में कोई डाउट क्वेश्चन क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, मैं आपको आंसर जरूर करूंगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।